मुझे आपकी हरकतें थोड़ा भी पसंद नहीं है। फ्रेंड्स, कई बार हमें अपने लाइफ में इस तरह के सेंटेंसेस बोलना होता है जहां हम कहते हैं थोड़ा भी, जरा भी या बिल्कुल, या थोड़ा भी नहीं, जरा भी नहीं या बिल्कुल नहीं। जैसे मुझे कॉफी बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे गर्मी का मौसम जरा भी पसंद नहीं है, English सीखना मुझे जरा भी पसंद नहीं है। तो आइए फ्रेंड देखें कि इस तरह के सेंटेंसेस को कैसे बोलना है। इस तरह के सेंटेंसेस को बोलने के लिए आप At all का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे। कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि At all का मतलब होता है बिल्कुल, जरा या थोड़ा, और इस वर्ड का यूज आमतौर पर नेगेटिव सेंस में किया जाता है। जैसे अगर कहना हो कि मुझे यह पसंद नहीं है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't like this. लेकिन अगर आपको कहना हो कि यह मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, यह मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, या यह मुझे जरा भी पसंद नहीं है, यह मुझे थोड़ा भी पसंद नहीं है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't like this at all. अगर आपको कहना हो कि मुझे कॉफी पसंद नहीं है तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't like coffee. लेकिन अगर आपको कहना हो कि मुझे कॉफी थोड़ा भी पसंद नहीं है, या जरा भी पसंद नहीं है, या बिल्कुल पसंद नहीं है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't like coffee at all. मुझे आपकी हरकतें पसंद नहीं है, I don't like your doings. लेकिन अगर कहना हो कि मुझे आपकी हरकतें जरा भी पसंद नहीं है, थोड़ा भी पसंद नहीं है, बिल्कुल पसंद नहीं है, तो सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I don't like your doings at all. तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको At all का मतलब समझ में आया कि जब आपको कहना हो थोड़ा भी नहीं, बिल्कुल नहीं, जरा भी नहीं, तो आप एक नेगेटिव सेंटेंस के साथ At all का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पर किया। आइए फ्रेंड देखिए कि not at all क्या है। फ्रेंड्स, अगर आप सोच रहे हैं कि not at all at all के अपोजिट है तो फिर आप गलत सोच रहे हैं। Not at all का इस्तेमाल पोलाइट रिप्लाई टू thank के सेंस में करते हैं, यानी जब आपके कहने का मतलब हो कि इसकी कोई जरूरत नहीं है या यह जरूरी नहीं है, यानी don't mention it या it is not important, तो उस केस में आप कहते हैं not at all. जैसे अगर आपसे कोई कहता है thanks for this, यानी इसके लिए आपको शुक्रिया, और अगर आपको रिप्लाई में कहना हो कि इसकी कोई जरूरत नहीं या यह जरूरी नहीं है, तो आप वहां पर कह सकते हैं not at all, यानी इसकी कोई जरूरत नहीं, it is not important. तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको At all और not at all का इस्तेमाल शानदार तरीके से समझ में आया। फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक करें, और अब आप प्ले स्टोर से मेरा एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर मिलते हैं कुछ और अच्छे इंटरेस्टिंग lesson के साथ, तब तक के लिए बाय।